हेलो फ्रेंड्स विल्कम बेक माई यूटूब चैनल पीवी यार इश्टडी चलियाज हम आपके लिए बहुत अच्छे और बहुत ही मज़ेदार प्रशना हैं जैसे कि आप सभी को पता है कि आज की समय में जी इस दा मोस्ट इंपॉर्डेंट ठीक है और हर एक एक्जाम में कंबल सरी है कि यह कुशन आने ही आने है ठीक है तो चलिए हम जी इस को देख रहेते हैं और जो आपको कुशन होगा उस समंदित उसके बारे में कुछ जानका या आपको इस वीडियो में देंगे तो चलिए आते हैं जैसा कि हमारा फर्स्ट कुशन फ्रेंड्स क्या कह रहा कि कंचन जंगा विश्व की तीसरी सबसे उचे परवत चोटी है जो उत्तर बश्रिंभाग नेपाल के सीवा पर है इसकी उचाही लगबक फ्रेंड्स 8586 मीटर लगबक है और यह परवस रिंकला हिमाले को मतला हिमाले में अता है और देख लिए इसकी तस्बीर यह बनी हु सकता है और सिक्किम कंच सकता है कि कि की ता मतलब की सबसे ऊची वरवत कौन से यह तो आप सकते हैं कि सीख की मैं ठीक है और यह कि और यह बनी होती है कि सूर के सबसे नजदीक ग्रह बुद्ध ग्रह है और बुद्ध ग्रह सौर मंडल का आठ ग्रह में से सबसे छोटा ग्रह है और सूर के निकत्तम इसका परिक्मर का लगभग अठासी दिन में होता है और प्रित्वी से देखने पर ये अपनी कच्छा को एर्द गिर्द 166 दिवसों में मतलब की 166 दिवसों में ये घूमते नज़ा रहा है और जो ग्रह में सबसे तेज ये चलता है तो ये जो हमारा बुद्ध ग्रह है देख लीजे इसको मरकरी इंगल बहुत बुद्धि मांग रहा है वैसे भी बुद्ध के पास बुद्धि तो होती है फिलाल लेकिन ये बहुत इंट्यलिजन ग्रह है ठीक है तो चलिए आगे कोशन पर आते हैं हमारा थर्ड कोशन क्या कह रहा है आगी का मारा कोशन बोल रहा है पुर्वांतर सीमांत ठीक है काम रूप मेट्रोपोलिटन माली गहों का जिला है और सहर गौहाटी सहर है ठीक है तो इस इसको बहुत ही ध्यान रखिएगा इससे भी बहुत समंधित प्रशन वारे पूछे आते हैं आगे बताते हैं प्रथम भारती फिल्म राजा हरिशन के निर्माता कौन थे द ससके का अदक हल utiliser वह сюzहांने निर्माता माने जाते था अमधित वारती फिल्म फिल्म पिता को माक आंगया all वे ठीक हो तो उने कहा जाती डादा सहार वह सर्जे जे स्कूल आड réponse यह का पड़े हुए थे और एक कलाकार थे और मंच के अनभवी वे अभिनेता भी थे और साथ ही ये एक जादुगर थे और सबसे बड़ी बात तो ये है कि वो भवन बड़ादा से फोटोग्राफी का एक पाट क्रम भी किया करते थे तो इनके अंदर बहुत सारी खूवियां है ठीके चलिए आगे कोशन पर आते हैं थर्ड कोशन हमारा क्या कह रहा है देखिए कोशन है थर्ड की असंम के कौन से वेक्ति भारत के राष्ट्रपती रह चुके हैं तो असंम में जो राष्ट्र माई 1905 में बिली में हुआ था इन मित्यू स्थल ज्यारफ फरवरी उनिस गिवंद में और इनका इन गठिट की भारत के पाचवे राष्ट्र पती है और यह आजम स्थल पती है चलिए आगे कोशल पहाद़ी हैं सातवास्यन हमारा क्षुश्यन यह क्या है कि पुस्त बार यंद पीश लेखक कौन लियो टॉलश थीक 막 यह यह लियो टॉलश टोई उननी विश्वशदी के सम्मानित लेखहों में से एक है और इनका जन्म कब होता था 9 सितंबर 1828 को रूस में इनका परिवार रहता था और उन्हीं का जन्मदीन वहां पर मनाया जाता था और उनके जन्म मस्कों से लगबक सौ मेल दच्छण में इस्तिद रियासत में हुआ था इनके माता-पिता का देहान बच्पन में ही हो गया था और यह बच्पन से ही बेने माता-पिता के रहते थे ओके इलa कि आते हैं आगी की यह कोश्ण हमारा क्या रहा है है और मुख्ती ऑजय वठन के लोग को आपको चुہ गाना बहुत पसंदोगा आप लोगों को फ्रेंश मेरे वतन के लोगistes ह которых में आप सुनके जरूर देखिएगा यह गाना सुनने के बाद ऐसा लगता है कि हम लोग अपने इंडिया में नहीं मिल्की हम लोग सर्ग में पहुच गए हैं और यह गाना बहुत ही बहुत अच्छा है तो चलिए देख लेते हैं गाना पे नहीं आते नहीं आप लोग भी सुनते प्रदीप एक मामली सी नाम आपने सुनाओं प्रदीप ठीक है लेकिन इनको बता दे कि यह एक इंग्लिश टाइडल था मतलब की तो उन्हें ओ पीपूल को लिखा था कशलें को ने करते हैं ने को दने मापने का प्रेंड बैरो मीटर से वायू मेंडली मा ने का पैमाना फ्रेंड्स बैरोमीटर बैरोमीटर से में लिदक को वापा जाता है ओके चली आगे कोशन पर आते हैं Amima में कितने शार्यक कितने कोशिका होते हैं फ्रेंस एक कोश्का होते हैं चली परें Amima के बारे में कुछ कर लेते हैं Amida Amida एक ऐसा जनतु है जिन surf Wirda कूई अकार नाकरती होता है और ये बिना आकार आकृती के होते हैं इनकी आकृती और आकार हमेशा बदलती रहती है और उसके साथ सद ये अपना बोजन सायम नहीं बनाती है ये दूसरों पर निर्भर रहते हैं और आपको सबसे बड़ी बात बता दें अपने आकार को बदलने की चमता रखता है और ये मुख्य रूप से स्यूड़ो पोडस को निकालने और पीछे हटने से अमीवा का एक एकल वरगी करण समू नहीं बनाते हैं और इसकी वजाएवे यूकरियोटिक जीवो के लिए प्रमुक वंस में पाय जाते हैं और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह अपने कूट पात की द्वारा बोजन करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो मैंने आपको इसकी दिवत राज करते हैं तो मैंने आपको इस वीडियो में 15 कोशन बताया और जो बहुत ही इंपॉर्टन डेफ्रेंट्स और मैंने पूरे एक्स्प्रेंट के साथ आपको इस वीडियो को बताया है ठीक है तो इस वीडियो को आपको अन तक जरूर देखिएगा और एक एक कुशन को समझेगा लेकिए 15 कोशन आपको में अच्यवड ये झापको इन झापको इस वीडियो झापको इस वीडियो झापको बताया है चाहता है